आज हम बात करने वाले काफी serious मुद्दे के बारे में जो की मेरे को इसको ले करना बहुत सारे messages आते हैं, बहुत सारे comments भी आते हैं और personal पर बहुत लोग पूछते हैं कि यार मुझे अपनी cousin पसंद आ गई है, जो cousin sister है वो पसंद आ गई है, cousin बोले तो अपनी सगे चाजा चा मैंने सुचा क्यों नहीं कैसी वीडियो बनाई जाए, जिससे mindset clear हो कि ऐसा क्यों होता है और अगर पसंद आ गई तो मुझे क्या करना चाहिए, सबसे पहले चीज कि अगर तुम्हें अपनी cousin बहन पसंद आ गई तो सबसे पहले अपने दिमाग का इलाज करवाना चाहिए, वीडियो वीडियो तो देखते रहोगे, लेकिन जाओ किसी psychiatrist के पास और उसको दिखाओ कि दिमाग में कौन से nerves cells तुम्हारे डाउन हो गए, जैसी गंदी गंदी चीजे तुम्हारे मन में आ रही है, अब कुछ लोग यहाँ पर emotional हो रहे होंगे, भाई कैसी बाते कर रहा है हमारे समाज में तो यह allowed है, तो जिन लोगो के you know समाज में allowed है, जिन लोगों के religion में allowed है, मुझे उन से कोई दिक्कत नहीं, अगर तुम्हारे में allowed है तो बहुत well and good बात है, अगर तुम्हें लगता है कि तुम उनको impressed करना चाते हो, इवन अगर तुम उन से शादी भी करना होती है तो यह चीज सोचना बहुत गलत चीज़ है और बिलीव मी और नॉट बिलीव मी और नॉट हद से जादा लड़कों को यह पिमारी लगी हुई है हो सकता है आपके मन में भी कभी ने कभी ऐसा ख्याल आया हो आता हो या रोज तुम्हें होई हो कि यार यह कसन बहुत ब अटा लेता है या मैं उसको बॉइफेन गल्फेन बना लेती बना लेता यह मन में हमेशा हर एक लड़के के आता ही आता है कोई किसी को बताता नहीं है बट डेप इंदी माइंड हम सबको पता है कि हमारे मन में भी एक कीड़ा जागा हुआ है अब तुम सोच रहोगे कि यह चीज क्यों नहीं करना चाहिए दिमाग की लाज क्यों करना चाहिए यह वहीं बोल रहा है तू मेरी बार समझो यह मैं मॉरली नहीं बोल रहा हूं नेतिकता के तौर पे नहीं बोल रहा हूं कि मॉरल एजुकेशन नहीं यह नहीं करना चाहिए अरे नहीं यह तो गलत चीज है भाई वो गलत है तो है ही है उसको तो कोई नकार नहीं सकता सबसे पहले चीज इसमें क्या होता है कि अगर तुम्हें ये चीज अगर तुम्हारी ये चीज किसी को पता लग गई न तो बहुत बुरी बेज़िती होती है तुम्हारी नहीं, तुम्हारे मम्मी पापा की, तुम्हारी तो क्या बेज़िती होगी, तुम तो जब मन में एक खयाल लेकर आए, तब ही तुम्हारी बेज़िती हो गई थी, तो यहाँ पर तुम्हारे मम्मी और तुम्हारे पापा की बेज़िती हो जाती है, कितने लोगो सब के सामने उन्हें उपन कर रखा है तो अंदर ये अंदर चलता है और मैं कितने लोगों को ऐसा जानता हूँ जो की physically भी involved है Believe me or not मैं भी शौक डूँ भाई तुमें बताते हुए बट ऐसा होता है इसलिए मैं सोचा कि वीडियो बनाने ही पड़ेगी तो गिंच उनके एक दो लड़की हमसे बात करते हैं वो हमारी खुद की कजन होती है अब ऐसे में हमें हवस का इतना नंगा नाच चड़ा हुआ होता है कि हमें हवस के सामने कुछ दिखाई नहीं देता यह हवस ही होती है जो लड़की तुमको प्रसंद आ रही है देखके पहले भी क्लियर कर चुका हूँ प्यार व्यार नहीं है यह हवस है ठीक है तुमारी जो जवानी है वो निखर रही है और लड़की तुमको भाव नहीं दे रही है हाँ पर कुछ मिलनी रहा है तो तुम अपनी कजन पे गंदी चीजह देख रहे हो गंदी नजरे डालरों कहना चीछ ना तो क्योंकि उत्में भाव दे रही है भाई समझके तुम उस पे गंदी नजरे डालरों उससे कुछ-कुछ बाते करते हो हैं उसके मन में कुछ-कुछ बात करो बहुत सारी लड़िकिया हैं लाखों लड़िकिया हैं और कम सब्षक्र से जाके बात करो होई तो भाव देगी कहीं न करी तो जाओगे तुम कहीं तोतमारा मैंड भटकेगा इधर उदर जाएगा करजन पे तुम ध्यान लगा रहे हो यह चीज बहुत गलत है और जो लोग सच में involved हैं जहाँ पर उनकी cousin भी उनको like करती है जो भी दोनों के बीच टांका चल रहा है तो भाई उसको खतम कर लो क्योंकि आज नी तो कर ये चीज़ें निकल कर आएंगी ही आएंगी और अगर निकल कर आएंगी तो तुम्हारी बहुत गंदी वाली टूटेगी तुम अपनी तो बेज़ती करवाओगी करवाओगी अपनी मम्मी और अपने पापा की भी बेज़ती करवाओगी पूरा समझ पूरी फैमिली रिलेशन्स खतम हो जाएंगे, पूरी फैमिली भरबाद हो जाएगा तुम्हारा, कि तुमने क्या हरकते कर दी, क्योंकि ये चीज़े बहुत जल्दी वाइरल होती है, मैं बताता हूँ, मेरी मैमी मुझे पताती रहती, मैं बोलती है, और नहीं तो रिष्टा तो रिष्टा होता है, समझ रहो, माइंड ये होता है, ये फैमिली ऐसे सोचती है, दूर तक के भी अगर तुम शादी कर लेतो, तो बोलते हैं, रहे, इसने तो पाप कर दिया, क्या कर दिया इसने, तो सोचो तुम तो खुद की कजन को पसंद किये बैटे हो, खुद की कजन के साथ तुम्हारा टाका चल रहा है, भाई, छोड़ दोए चीज बेजती हो जाएगी, अब यहाँ पर क्या-कया मुश्किले आ सकती है, मैं तुम्हें बताता हूँ, ऐसा हो सकता है कि तुम चाहा कर भी उससे दूर नहीं हो सकते, हो सकता है कि तुम्हारी जो फैमिली है, वो जॉइंट फैमिली में तुम रहते हो, अकेले रहनी सकते है, सब लोग एक साथ रहते तो क्या इतना किसी को फरक नहीं पड़ता भाईयों बैनों में लड़ाई जगड़ा होता रहता है ये सब चलेगा लेकिन बात बात करना तुम थोड़ा कम कर दो एतलिस्ट दो-चार मैंने उसे बात मत करो क्योंकि ये चीज़ हटना जरूरी है इस बीच क्या होगा तुमें भी शायद कोई और लड़की पसंद आजाएगी उसको भी कोई और लड़का पसंद आजाएगा सब सही हो जाएगा लेकिन उसे बात करना कम करो तो तुम जितना बात करोगे उतना ही ज़्यादा तुमें ये सब दिमाग खराब होगा तुम्हारा और ऐसा मुश्किल 担ब हो जाता है जब लड़की खुद तुम्हें पसंद कर रही होती है तुमारी कजन भी तुमको पसंद कर रही होती है क्योंकि तुम नो उसके mind में ये सब चीज़े गंदी भर रखी होती है वो भी तुमको प्रसंद करने लगती है और कई बार तो ऐसा होता है कि उनकी एज इतनी छोटी होते है कि उनको सही गलत का पसा भी नहीं होता ये ज्यादा दर पता है कब होता है ये 12-13 साल से लेके 18-17 साल के बीच में होता है अगर तुम इससे बढ़े हो तब भी तुम्हारे माइन में चल रहा है और ये चीज़े हैं तो फिर मैं तो क्या ही बोलूँ भाई दिमाग है तब भी यूज नहीं कर रहे हो तुम और सबसे सही तरीका तो इसका यह होता है कि तुम अपने कजन से बहुत दूर रहो जैसा अगर तुम joint family में रहते हो तो किसी काम के लिए college के काम से किसी job आपके लिए अगर तुम चाहते हो तो दूर हो जाओ उस घर में रहो ही मत और अगर तुम बार-बार मिलने जाते हो तो यह चीज भी छोड़ दो यह चीज भी काम बंद कर दो और जो तुम्हारे लाइफ में अभाव चल रहा है लड़कियों का जिसकी वज़ा से तुम अपनी कजन पर ध्यान लगाए बैठे हो तो उसको अभाव को कम करो अपने अंदर कुछ ऐसा लेकर आओ जहां पर तुम गुल मिलकर बात कर सको क्यों तो लड़कियों यS से बात नहीं कर पाते हूं अगर तो अगर तम यश तो ब्राजी के लिए बना रहे हो वह भी चलेगा अगर तुम दोसी राजी हो दोनों का राजी हो जरूरी है ठीक है लेकिन अगर तुम कजन के साथ यह नहीं चलेगा भाई तुम्हारे माइंड में गलर थौट्स आ रहे हैं तो यह भी बिल्कुल नहीं चलेगा भाई तो जिस जिसके मन में सारे ख्याल आते थे अभी तक तो वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि तुम काम नहीं होगा या ऐट्लिश्ट उसकी शुरुआत हो ही गई होगी तो वीडियो को लाइक हो अगर तुम किसी एक ऐसे व्यक्तिव को जानते हो जो की इस काम में फशखा हुआ है तो उसको पॉसको पूसनली यह वी-डियो शेर। प्लीज, प्लीज, प्लीज कर देना भाई, किसी भी इंसान को तुम जानते हो, नहीं जानते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बर जानते हो तो ये चीज़ शेयर कर देना, मैंने बहुत ऐसे केसे देखे हैं, जहां पर लोग इन चीज़ों में involved हैं, और जहां पर लोग तो ये चीज़ घलत है, ये चीज़ मत करना, और अगर तुम्हारे माइन में ये है कि तुम आगे चलके शादी कर लोगे, बीवी बच्चे बन जाओगे, तो तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता है, तुम भाई बरबाद हो अपने जिन्दगी में, तुम जिन्दगी में पता क्या करोगे, अगर बेहन के लिए ऐसे ख्याल आ रहे हैं, बरबाद हो भाई, बरबादी के लक्षन साफ दिख रहे हैं तुम्हारे,